फोटो शूट करने में पूरा पुलिस माहिर है। अपराधी गोली तनातन करके चल जाता है, वहाँ पुलिस दिखाई नहीं पड़ेगा। तो देह व्यापार में पकड़े गए चार लड़के, पर आदम मुस्तैद मूछ खड़ा कर करके एसपी बैठा हुआ है। अरे पकड़ो ना अपराधियों को पहले, जहाँ गोलियों की तड़कड़ाहट से शहर जहाँ जिसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, जहाँ शराब से मौतें जहरीली से हो रही है, उन उन सवालों पर सरकार मुस्तैद नहीं है। सरकार शासन बचाने में लगी है, कुर्सी बचाने में लगी हुई है। Nitish Kumar जी को बिहार को बकस देना चाहिए। अब इनसे थक चुके हैं, ये आदमी पूरी तरह से हरास हो चुके हैं, थक चुके हैं, मानसिक रूप से कमज़ोर हो चुके हैं, इनकी यादाश्तें धीरे धीरे जा रही है, इसलिए इनको चाहिए इस्तीफा कर देना। इनके लोग ही शराब बेच रहे हैं, जहरीली शराब आपूर्ति JDU के लोग कर रहे हैं, सत्ता संरक्षित लोग कर रहे हैं।
Nitish Kumar तो कहते हैं कि टस से मस नहीं होने वाले हैं शराबबंदी पर।
अब Nitish Kumar जी को तो हमने कहा ना कि जरा सा भी हया भी नहीं है, ना आँख में पानी है। अरे अब तो मान जाइए नीतीश जी कि आपका ये शराबबंदी जो है पूरी तरह से तमाशा बनकर रह गया, लोगों को जान लेने पर आतुर है आपका ये शराबबंदी कानून। नकली शराब कहाँ से आ रहा है? क्यों बड़े बड़े शराब कारोबारियों को क्यों छोड़ रही है सरकार? क्यों नहीं स्कूल खोला मंत्री के भाई के ज़मीन पर? क्यों नहीं कार्रवाइयाँ हो रही है? खाली पीने वाले को, गरीब दलित को पकड़ पकड़ के जेल में डालिएगा, आपूर्तिकर्ता को आप संरक्षण दे करके पैसे कमाइएगा अपने लोगों से, तो शराबबंदी कानून चलेगा क्या?
तो शक्ति सिंह यादव हैं, आरजेडी के फायर ब्रिगेड प्रवक्ता हैं। गोपालगंज में खजूरबानी कांड हुआ, उसमें नौ लोग को जो है फांसी और चार महिलाओं को जो है उम्र कैद दिया, लेकिन उसका जो मुख्य सरगना था रुपेश शुक्ला, आज तक आज तक जो है पुलिस के गिरफ्त में नहीं आया।
देखिए, पुलिस का जो इन्वेस्टिगेशन है वो सत्ता के इशारे पे होती है। अनुसंधान में अगर निष्पक्षता हो तो निश्चित तौर पर जो मेन कल्प्रिट है वो जेल के सलाखों के अंदर होगा, लेकिन गरीबों पर सारे जो है सारे आरोप मढ़ दिए जाते हैं और जो मेन होता है उसका अभियुक्त उसको छोड़ देने की पूरी बाकायद करते। कारण है कि न्यायालय में जाकर के मामला कहीं न कहीं औंधे मुंह गिरता है। न्यायालय को साक्ष्य चाहिए, साक्ष्य आपूर्ति करना शासन का काम है। जो पुलिस इन्वेस्टिगेशन होती है उसमें आता है खुल करके रपटे, तो रपट जो देने वाला जो आपका एजेंसियां हैं, जो पुलिस महकमा है, वो अनुसंधान ही जब कमज़ोर होगा तो निश्चित तौर पर बड़े जो लोग होंगे, जो मेन गुंडे होंगे, मेन अपराधी होंगे, बच निकलेंगे। तो सत्ता संरक्षित जो अपराधी है वो निकल जाते हैं और जो गरीब आदमी है वो बेचारा जेल के सलाखों के अंदर में सजा करता। कुछ ऐसे बहुत सारे बिहार के अंदर में मामले ऐसे हैं जो निर्दोष है लेकिन विश्वरसा काट रहा है, जिस पर कोई साक्ष्य नहीं। विश्वरसा पॉलिटिकल बैंडेटा है, कई लोग शिकार हुए हैं जो आज लगातार जेल के अंदर में विश्वरसा काट रहे हैं।
एनडीटीवी की रिपोर्ट है सर कि शराबबंदी के बाद जो है तीन लाख लोग जेल में है इसके कारण, शराबबंदी के कारण।
मैंने पहले ही कहा कि गरीब लोग पीने वाले लोगों को जेल दिए जाते हैं, आपूर्तिकर्ता को संरक्षण दिया जाता है, तो जेल में जाएंगे नहीं। जो ला करके दे रहा है उस पर कौन सी कार्रवाई हो रहा है? एक घुट पीने वाले को जेल, और जो लगातार जो शराब से शराबोर कर रहा है शहर को, पूरे बिहार को, उसके लिए कौन सा कानून है? उसके लिए सत्ता संरक्षण है। सारे तंत्र पैसे कमाने में शराब के पीछे लगे हुए, कोई इन्वेस्टिगेशन पर तंत्र का कोई लाइन ऑर्डर पर कहीं कोई इसकी होल्ड नहीं रह गया, पकड़ नहीं रह गया है। तो पूरी तरह से सरकार अगर जिसके पास नैतिकता होता ना, इस शराबबंदी कानून पर जो दम भरते Nitish Kumar को इस्तीफा देकर भाग जाना चाहिए था।
नीतीश जी तो कहते हैं कि हमारी जब सरकार थी, आप भी उस गठबंधन में थे, 2015 की बात करते हैं कि सभी ने शपथ लिया था कि हम शराबबंदी को जो है सफल बनाएंगे।
शराबबंदी के सफल बनाने के लिए शपथ हम लोगों ने लिया था, यह सत्य है, लेकिन जिस समय तक हम शराबबंदी कानून के पक्षधर रहे, लगातार जब तक हम लोग रहे कानून कड़े ढंग से काम कर रहा था। अब तो देखिए क्या हो रहा है, सब में रिलैक्सेशन कौन दिया? Nitish Kumar जी ने दिया। कानून में ढील कौन दिया? Nitish Kumar जी ने दिया ना, उसके बाद न दिया ना। भाजपा के शासन में जा कर करके शराबबंदी कानून को भत पिटवाया इन लोगों ने। शराबबंदी कानून का जो है स्वरूप दूसरा था, इसको उसने बदल दिया। इसका नतीजा है कि सारे कारोबारी आज जो है पूरे जो है मुस्तैदी के साथ आपूर्ति कर रहे हैं, सीना ठोक कर करके। सारे इनके थानेदार, सारे एसपी बड़े बड़े रकम लेते हैं।
लोग रोज छापेमारी भी तो हो रही है सर, अखबारों में रोज खबर आती है कि छापेमारी यहाँ,
छापामारी होती है, एक बोतल पीने वाला एक बोतल शराब के पीछे दस पुलिस वाले खड़े हैं, लेकिन बड़े जो है जखीरे पकड़े जा रहे हैं, वहां तक चुपचाप बैठी है, मौन पुलिस बैठी हुई है, यही पकड़ा है, यही इनका।
यानी आप फोटो शूट का आरोप लगा रहे हैं।
बिल्कुल हम तो कर रहे हैं ना, फोटो शूट करने में पूरा पुलिस माहिर है। अपराधी गोली तनातन करके चल जाता है, वहाँ पुलिस दिखाई नहीं पड़ेगा। तो देह व्यापार में पकड़े गए चार लड़के, पर आदम मुस्तैद मूछ खड़ा कर करके एसपी बैठा हुआ है। अरे पकड़ो ना अपराधियों को पहले, जहाँ गोलियों की तड़कड़ाहट से शहर जहाँ जिसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, जहाँ शराब से मौतें जहरीली से हो रही है, उन उन सवालों पर सरकार मुस्तैद नहीं है। सरकार शासन बचाने में लगी है, कुर्सी बचाने में लगी हुई है। Nitish Kumar जी को बिहार को बकस देना चाहिए। अब इनसे थक चुके हैं, ये आदमी पूरी तरह से हरास हो चुके हैं, थक चुके हैं, मानसिक रूप से कमज़ोर हो चुके हैं, इनकी यादाश्तें धीरे धीरे जा रही है, इसलिए इनको चाहिए इस्तीफा कर देना। शराबबंदी जो है जब विफल है तो फिर स्वांग रचने की क्या ज़रूरत है? स्वीकार तो करिए, आपका डीजीपी स्वीकार किए, आपका चीफ सेक्रेटरी स्वीकार किया, लेकिन आपको स्वीकार करने में क्या जाता है कि बिहार के अंदर में शराबबंदी जो है पूरी तरह से विफल है और सत्ता संरक्षण में एक पैरेलल इकोनॉमी बिहार के अंदर चल रहा है। यह मानने में जरा सा भी देर लगाने की जरूरत तो नहीं है। उनको जरा सा नैतिकता होता तो दूसरा चीफ मिनिस्टर तो राज्य को छोड़ कर करके सीधे प्रस्थान कर देता, कहता कि मुझे नहीं चाहिए ये राज्य जहां पर हमारे ही कानून भद पीट रही है, निर्लजता की सारी सीमाएं पार कर रहे हैं नीतीश जी। तो शराबबंदी के ढोंग को क्यों, आखिर कौन जिला कलेक्टर है, कौन है एसपी है जिसके ऊपर आप अब तक कार्रवाई किया है आपने? बड़े पदाधिकारियों के खिलाफ आपने कोई कार्रवाई किया है आपने क्या?
नवादा के एसपी तो कह रहे हैं कि डायरिया और हार्ट अटैक से मौत हुई है।
अब जितने भी शराब से मरे हैं उसको डायरिया हार्ट अटैक को संज्ञा देंगे इनके सरकारी डॉक्टर, पोस्टमार्टम में रिपोर्ट गलत देंगे इनके लोग, एसपी और कलेक्टर अपना चमड़ी बचाना चाह रहे हैं। लेकिन ये सत्य है कि जहरीली शराब से गोंदापुर में जो हुआ है चार लोगों की मौत, वो शराब पी करके जहरीली शराब से हुआ है, वो नवादा की घटना है। चंद्रवंशी परिवार है, गुलगुली गुलगुलिया परिवार है, वो सबकी मौत हुई है शराब शराब से मौत हुई है। अभी जो है डायमंड ब्लू में जो लोग भर्ती है, चार से ज़्यादा लोग भर्ती वहाँ भी चल रहा है। एक तो पोस्टमार्टम के लिए पटना एनएमसीएच में सारे चारों तरफ एकदम शराबबंदी से इनका जो माहौल है बिहार के अंदर में, इनके लोग ही शराब बेच रहे हैं, जहरीली शराब आपूर्ति JDU के लोग कर रहे हैं, सत्ता संरक्षित लोग कर रहे हैं।
Nitish Kumar तो कहते हैं कि टस से मस नहीं होने वाले हैं शराबबंदी पर।
अब Nitish Kumar जी को तो हमने कहा ना कि जरा सा भी हया भी नहीं है, ना आँख में पानी है। अरे अब तो मान जाइए नीतीश जी कि आपका ये शराबबंदी जो है पूरी तरह से तमाशा बनकर रह गया, लोगों को जान लेने पर आतुर है आपका यह शराबबंदी कानून। नकली शराब कहाँ से आ रहा है? क्यों बड़े बड़े शराब कारोबारियों को क्यों छोड़ रही है सरकार? क्यों नहीं स्कूल खोला मंत्री के भाई के ज़मीन पर? क्यों नहीं कार्रवाइयाँ हो रही है? खाली पीने वाले को, गरीब दलित को पकड़ पकड़ के जेल में डालिएगा, आपूर्तिकर्ता को आप संरक्षण दे करके पैसे कमाइएगा अपने लोगों से, तो शराबबंदी कानून चलेगा क्या?
तो शक्ति सिंह यादव हैं, आरजेडी के फायर ब्रिगेड प्रवक्ता हैं। उन्होंने साफ तौर से कहा कि जो शराबबंदी जो है वो चारों खिने जो है वो नीचे है और इसका जो है Nitish Kumar के बस ठाठ से, यानी कि Nitish Kumar का जो अहम है उसके कारण जो है तीन लाख, आपको बता दें कि एनडीटीवी की रिपोर्ट है कि तीन लाख लोग जो है शराबबंदी के कानून के तहत अभी भी जेल में, उसमें से ज़्यादातर जो है एससी, एसटी और ओबीसी के हैं। वीडियो कैसा लगा हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब के लिए, साथ में हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।